हेलो गाइस, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने चैनल पर। तो पुरानी एक वीडियो मैंने डाली थी जिसमें मैंने नीडल के बारे में बताया था कि कौन से नंबर की सुई किस कपड़े पे यूज़ होती है। उसमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि velvet या शनील के कपड़े पर कौन सी सुई लगती है, तो आज उसी के बारे में मैं आपसे बात करूँगी और यहाँ आपको करके दिखाऊँगी कि इस तरह का जो स्ट्रेचेबल कपड़ा होता है ना, जो velvet में होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होता है ये, और इसी तरह का शनील कपड़ा भी होता है। तो इसमें जब आप डायरेक्ट सिलाई लगाते हैं ना, तो इसमें बड़े-बड़े टाके पड़ते हैं, टाप पड़ते हैं, या फिर कभी-कभी एकदम छोटी-छोटी बारीक-बारीक टाके पड़ने लगते हैं जो उसी में दिखते भी नहीं हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ मैं सबसे पहले करके दिखा रही हूँ कि अगर आपने डायरेक्ट अपनी सुई से सिलाई कर दी है तो कैसे इसमें सिलाइयाँ आएंगी। तो यहाँ मैंने अलग कलर का धागा लगा दिया है ताकि इसमें सिलाई आपको विजिबल हो जाए कि मैंने क्या इस, आ, इस पर कैसे डायरेक्ट अगर आप सिलाई करते हैं तो कैसे इस पर सिलाइयाँ आएंगी। तो ये देखिए, थोड़ी सी मैं करके पहले दिखा दे रही हूँ आपको। तो अब आपको एकदम क्लियर दिखेगा। और यहाँ देखेंगे तो सुई यहाँ पे आगे ही नहीं बढ़ रही है। तो जैसे मैंने बताया, कभी-कभी एकदम बारीक बारीक जो है छोटी-छोटी इसमें सिला सिलाइयाँ उठती हैं, टाके उठते हैं और कभी-कभी बड़े-बड़े टाप उठते हैं। तो ये दो प्रॉब्लम आती है अगर आप स्ट्रेचेबल कपड़े के ऊपर ना सिलाई लगाते हैं। तो यहाँ पे धागा भी टूट गया है और कभी-कभी बहुत बार धागा कटता है और कपड़ा भी कट जाता है। तो ये है इसका, ये देखिए डायरेक्ट अगर आप सिलाई लगाते हैं ना तो ऐसी सिलाई आएगी। दोनों तरफ से आप देखेंगे तो सिलाई बिल्कुल विजिबल नहीं है और बहुत बारीक बारीक टाके ये उठा रही है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है, प्रॉब्लम ये आती है कि सभी लोग सोलह नंबर की सुई यूज़ करते हैं। अगर आपने यही सुई लगा करके इसको डायरेक्ट इस पर सिलाई चला दी ना, तो फिर ये कपड़ा या तो कट जाएगा या फिर ये बड़े-बड़े टाके टाप छोड़ेगा या फिर ये एकदम छोटी-छोटी टाके छोड़ेगा जो सिकुड़ते हैं, श्रिंक हो जाते हैं। तो सही तरीका यह है कि सोलह नंबर की सुई से आपको चौदह नंबर की सुई को रिप्लेस करना है। चौदह नंबर की सुई आप लगाएं, सोलह नंबर की हटाइए वहाँ से, और फिर उसके बाद से आप इस पर सिलाई लगाएं। तो यहाँ मैं इसको ओपन कर रही हूँ और इसको हटा दे रही हूँ। ये देखिए, इसको सोलह नंबर की वापस मैंने रख दी है और इसमें अगर चौदह नंबर की आपके पास सुई है तो वो लगाएं। और आखिर में मैं एक चीज़ और बताऊंगी कि अगर चौदह नंबर आपके लोकल मार्केट में या शॉप में अवेलेबल नहीं हो पाती है, हर जगह नहीं मिल पाती है, तो फिर आप क्या नाम है क्या करें, क्योंकि चौदह नंबर की सुई जो है ना, ऐसी सुई है जो कभी-कभी यूज़ में आती है। जैसे आप अगर velvet का शनील का कपड़ा सिल रहे हैं तभी आप यूज़ करते हैं, या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक मशीन रखते हैं तभी आप यूज़ करते हैं। तो अगर आपके पास एरिया में चौदह नंबर की सुई अवेलेबल नहीं है तो मैं एक ट्रिक और बताऊंगी आपको लास्ट में कि बिना सुई को चेंज किए कैसे आप velvet के कपड़े पे सिलाई लगा सकते हैं। तो यहाँ सुई को मैंने चेंज कर दिया है, यहाँ सोलह नंबर की हटा के चौदह नंबर की लगा दी है और आपके सामने ही मैं सिलाई कर रही हूँ। तो आप देखेंगे कि अब इस पर टाके किस तरह से आएंगे। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कपड़ा ख़राब हो जाता है, कट जाता है। अब यहाँ आप देखेंगे बहुत ही फाइन, बहुत ही अच्छी स्टिचिंग इस पर आ रही है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्टली स्टिचिंग आ रही है। मैं ये वाली भी सिलाई आपको दिखाऊंगी जो स्टार्टिंग में मैंने चलाई थी और ये श्रिंक हो रही थी, बिल्कुल छोटे-छोटे टाप टाके ये दे रही थी। यहाँ देखेंगे, और ये वाली सिलाई मैंने चौदह नंबर से की है, तो दोनों में फ़र्क आप देख सकते हैं। तो जब भी आपको शनील के या velvet के कपड़े पे सिलाई लगानी है तो आप सिंपली आप सबसे पहले आपको क्या करना है कि सुई को चेंज कर देना है। इससे आपका कपड़ा ख़राब होने से बच जाएगा, क्योंकि कभी-कभी ये कपड़ा पूरा पूरा काट देता है और कपड़ा ख़राब हो जाता है। तो उसको बचने के लिए आपको ये वाली सुई से चेंज कर देना है। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि पहले कैसी सिलाई आती थी, ये देखिए, और दूसरी बार में मैंने जब सिलाई की है तो कैसी सिलाई आती है। अब एक चीज़ और कि अगर
आप जिस ब्रांड की सुई यूज़ कर रहे हैं ना, उसकी ख़राबी की वजह से भी कभी-कभी चौदह नंबर होते हुए भी, भी सिलाई अच्छी नहीं आती है। तो हमेशा अगर अच्छी सिलाई चाहते हैं ना, अच्छे टाके चाहते हैं, तो आप आर्गन की सुई जो आती है ना, आर्गन की सुई वो यूज़ कीजिए। थोड़ी सी महंगी आती है, उसको यूज़ कीजिए और आपकी सिलाई बहुत अच्छी आएगी। और कपड़े के हिसाब से सुई को सेट कीजिए। अब जिनका कमेंट था कि अगर मेरे पास चौदह नंबर की सुई नहीं है और सोलह नंबर की ही है, उसी से सिलाई करें तो कैसे करें, तो देखिए ये थोड़ा सा जो है ना पूरी, मतलब आपको अगर पूरा सूट सिलना है या कुछ बहुत देर तक बहुत काम है आपका शनील का या velvet के कपड़े पर, तब उसके लिए ये हैक सही नहीं है, क्योंकि इसमें आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपका कहीं सिलाई खुल गई है velvet के कपड़े पे या कहीं से फट गया है, उसको रिपेयर करना है, तब सोलह नंबर की सुई से ही आप रिपेयर कर सकते हैं। कैसे, वो तरीका मैं बता दे रही हूँ। छोटा सा पीस ले लेना है कागज़ का, इस तरह से मैंने पेपर का पीस ले लिया है, सीधा सीधा कट कर लिया है और वापस से सोलह नंबर की सुई मैंने इसमें लगा दी है। अब पेपर को ऐसे ऊपर रख लेंगे, इस पर सेट करके थोड़ा सा कपड़ा नीचे से फोल्ड कर लिया था मैंने और इसी में मैं सिलाई लगा के वापस से दिखा रही हूँ कि अगर एज it is आपके पास सोलह नंबर की ही सुई है और आपको थोड़ी सिलाइयाँ कहीं लगानी है, थोड़ा सा काम है आपका, तो आप इस वाले हैक को यूज़ कर सकते हैं बिना सुई को बदले हुए। तो ये देखिए, ये मैंने एक सिलाई लगा दी है। अब मैं आपको इसको दिखा दे रही हूँ।
तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत ही फाइन आपकी स्टिचिंग हुई है बिना सुई को चेंज किए हुए। ये सोलह नंबर की सुई से ही आप सिलाई करेंगे और यहाँ कपड़े का कटने का डर भी नहीं होगा क्योंकि ऊपर आपने पेपर दे रखा है। और बस इस तरह से हल्के हाथ से जहाँ पे भी आपने लगाया है वहाँ से ये पेपर हटा दीजिए। देखिए ऐसे बहुत आराम से ये पेपर हट जाएगा। और उसके बाद से थोड़ी सी अगर आपको सिलाई करनी है, थोड़ा सा रिपेयर करना है और आप सुई को चेंज नहीं करना चाहते, आपके पास है नहीं चौदह नंबर की सुई, तो ये वाला हैक यूज़ कर लीजिएगा। सोलह नंबर की सुई से ही आपका velvet पे और शनील पे ये वाली सिलाई लग जाएगी। और अदरवाइज़ आप अगर ज़्यादा काम कर रहे हैं तो आप अपने आ किट में, सिलाई की किट में चौदह नंबर की सुई ज़रूर रखिए। बहुत आराम से velvet के और शनील के कपड़े पे लग जाती है। तो यहाँ देखेंगे स्टिचिंग बहुत ही फाइन आई है। पेपर को हटाने के बाद मैंने दिखा दिया। तो पेपर एक लगा के भी आप इसको सिलाई कर सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल पर इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करके जाइएगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.